hello everyone, नमस्ते। तो इस वीडियो में हम जानेंगे delivery के बाद लगभग 40 दिनों तक महिलाओं को किन किन बातों का ध्यान रखना है, क्योंकि delivery के बाद आपका शरीर बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो जाता है और अगर आप कुछ बातों का ध्यान नहीं रखते हैं, कुछ गलतियां करते हैं, तो इससे आपको रिकवर होने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लग सकता है। जल्दी से आप रिकवर नहीं होते हैं। अगर आप कुछ चीज़ों का ध्यान रखेंगे तो आप बहुत जल्दी ठीक हो जाती हैं, पहले की तरह हो जाती हैं और अपने घर के कामकाज करने लग जाती हैं, बच्चे का ध्यान ठीक से रख पाती हैं और स्वस्थ भी रहती हैं। तो चलिए जानते हैं कि वो कौन कौन सी चीज़ें हैं जो कि आपको लगभग 40 दिनों तक फॉलो ज़रूर करना है। तो देखो जी, सबसे पहली जो चीज़ है वो ये है कि आपको delivery के बाद चाहे गर्मी का महीना हो चाहे सर्दी का महीना हो, कोशिश करें कि फुल बाजू के कपड़े पहन के रखें। सर्दी का महीना है फिर तो आप अच्छे से ओढ़ के रहेंगी, लेकिन गर्मी के महीने में भी गर्भवती महिलाओं को और बच्चे को सूती के, है ना, सूती के कपड़े आपको फुल बाजू के पहनने होंगे। अपने शरीर को अच्छे से ढक के रखना होगा, क्योंकि इस समय आपका शरीर कमज़ोर होता है। और जब मेरी डिलीवरी हुई थी उसके बाद भी अगर मेरा कोई अंग खुला हुआ रह जाता था तो क्या होता था कि कपकपी सी लगती थी मुझे, वहाँ पे दर्द हो जाता था। तो अगर आपकी डिलीवरी हुई है तो कोशिश करें कि अपने पूरे शरीर को अच्छे से ढक के हमेशा रहें, तो ऐसे में आप जल्दी रिकवर करेंगे और आपको और भी कोई दिक्कत नहीं होगी, नहीं तो फिर हो जाती है। इसके अलावा देखिए, हर एक घर में delivery के बाद नहाने का प्रोसेस अलग अलग होता है। कहीं पे 4 दिन के बाद नहाते हैं, कहीं पे नामकरण के दिन नहाते हैं, कहीं पे ऐसा होता है कि जब बच्चे का छठी पूजती है तो उस दिन नहाते हैं। तो आपके घर में जैसा भी नियम हो, तो delivery के बाद जब आप नहाती हैं ना, तो सर्दी का महीना है, धूप अच्छी खासी आ रही है, तो अच्छे से कपड़े पहन के थोड़ी देर धूप में बैठिए, धूप लीजिए, विटामिन डी मिलेगा और आपको अच्छा लगेगा। गर्मी का महीना है तो क्या करना है कि आपको नहाने के बाद आराम से कुछ ढक के लेट जाना है। हमारे यहाँ पे ये माना जाता है महिलाओं को नहाने के बाद ना आराम से लेट जाना चाहिए और अपने आप को ढक लेना चाहिए। किसी भी चीज़ से आप ढक सकते हैं, कम्बल से, ओढ़ना से, जो भी आपका ओढ़ने वाला है उससे अच्छे से अपने आप को ढक लीजिए। तब तक आपको ढकना है जब तक कि आपको पसीना ना आ जाए। पसीना आ जाता है तो आपका बॉडी जल्दी ठीक हो जाता है, क्योंकि delivery के बाद आपका बॉडी काफ़ी ज़्यादा सेंसिटिव होता है, तो कपकपी की समस्या हो जाती है। पसीना आने के बाद आपको ये समस्या नहीं होती है और आप बहुत जल्दी ठीक भी हो जाती हैं। इसके बाद जो आपको ध्यान रखना है वो ये कि ज़्यादा तेज़ हवा में ना रहें। जैसे कि हम पंखा यूज़ करते हैं तो क्या होता है कि पंखा का जो होता है ना हवा सेट करने का बटन होता है, तो बहुत सारे लोग बिल्कुल हाई पे रखते हैं, तो आपको हाई पे ना रख के लो पे रखना है या मीडियम पे रखिए, बहुत ही कम हवा आनी चाहिए। delivery के बाद ना तो आपको ना ही आपके बच्चे को हवा लगनी चाहिए, ऐसे में बीमार पड़ सकते हैं। इसलिए हवा बहुत ही कम करके रखें। और आपके पास एसी है तो एसी का टेम्परेचर 26, 27 या 28 रखें, उससे कम ना करें, नहीं तो फिर बच्चा और आप दोनों बीमार पड़ जाएंगी, क्योंकि बच्चे की तरह आपका शरीर भी सेंसिटिव हो जाता है, कमज़ोर हो जाता है। और अगर आपके घर में कूलर है तो delivery के बाद कूलर का इस्तेमाल बिल्कुल ना करें, कम से कम 40 दिनों तक तो बिल्कुल ना करें, नहीं तो आप और आपका बच्चा दोनों ही बुरी तरीके से बीमार पड़ जाएंगे। गर्मी कितनी भी है, आपको इन चीज़ों का ध्यान रखना होगा, ठीक है। इसके बाद जो नेक्स्ट ध्यान आपको रखना है वो ये कि delivery के बाद ना नॉर्मली ऐसा होता है कि नामकरण के बाद महिलाएं थोड़ा बहुत काम करना स्टार्ट कर देती हैं। तो आप delivery के बाद ऐसा नहीं है कि 40 दिनों तक आपको आराम करना है। अगर आप ठीक हो गई हैं, अच्छा महसूस कर रही हैं, तो 10 दिनों के बाद, 12 दिनों के बाद, 15 दिनों के बाद से आप घर का छोटा मोटा काम करना स्टार्ट कर सकती हैं। यहाँ तक कि आप टहलना भी स्टार्ट कर सकती हैं। मैं आपको यही कहूँगी, अगर आप स्वस्थ महसूस कर रही हैं, अच्छा महसूस कर रही हैं, तो हल्का फुल्का टहलना स्टार्ट कर दीजिए और हल्का फुल्का काम करना स्टार्ट कर दीजिए, बहुत ही हल्का फुल्का। अगर आप अच्छा महसूस कर रही हैं तो, नहीं कर रही हैं तो आराम कीजिए। इसके बाद delivery के बाद एक काम कराना बहुत ज़रूरी है जो कि बहुत सारी महिलाएं नहीं कराती हैं, वो है मालिश करवाना। बहुत से घरों में ये नियम नहीं होता है, जिस वजह से कि महिलाओं को काफ़ी ज़्यादा परेशानी होती है। अगर आप delivery के बाद मालिश करवाती हैं तो इससे आपको बहुत सारे फ़ायदे मिलते हैं। पहला तो ये है कि आपका बॉडी रिलैक्स हो जाता है, आप काफ़ी ज़्यादा रिलैक्स महसूस करती हैं। मांसपेशियों में काफ़ी दर्द होता है तो मालिश होने के बाद आपकी मांसपेशियाँ जो दर्द कर रही थी वो दर्द नहीं करती हैं, आपको काफ़ी हल्का महसूस होता है, अच्छा महसूस होता है, आपकी मांसपेशियां स्ट्रांग बनती हैं। इसके अलावा मोटापा कम होता है। जो मालिश वाली आती है वो आपके पेट का मालिश भी करती हैं। अगर आपकी नॉर्मल delivery हुई है तो इससे आपका पेट भी कम होता है। इसके अलावा आपके शरीर में स्ट्रेंथ आती है, आप बहुत जल्दी रिकवर कर जाते हैं और आपके शरीर में अच्छे से ब्लड फ्लो होता है। और ये सारी चीज़ें होना बहुत ज़रूरी हैं जो कि आपको बहुत ही आराम से मालिश से मिल जाती हैं, तो मालिश करवाना बिल्कुल ना भूलें। इसके अलावा ना बहुत सारे घरों में महिलाओं को ना काफ़ी गर्म पानी से नहलाया जाता है। हमारे घर में भी काफ़ी गर्म पानी से नहलाया जाता है। और जितने भी जॉइंट होते हैं ना, जैसे ये जॉइंट हमारा घुटना है या फिर ये है या फिर हमारा सर है और ये हमारा कंधा है, तो यहाँ पे ना थोड़ा सा हाथ को ऐसे करके इस तरह से, कैसे बताऊँ, हाथ को ऐसे रोक लेते हैं पानी को और इस तरीके से पानी डाला जाता है ताकि जो भी जॉइंट है वो खुले और जो शरीर में दर्द है वो कम हो। ऐसे ही पेट के साथ किया जाता है, पेट पे नीचे हाथ रख के बहुत सारा पानी डाला जाता है, बहुत देर तक मग्गे से डाला जाता है, मग्गा या जो भी जग आपके पास है उससे डाला जाता है। इससे मांसपेशियाँ स्ट्रांग बनती हैं, आराम मिलता है। तो बहुत सारे घरों में मालिश भी कराई जाती है और इस तरीके से नहलाया भी जाता है। तो अगर आपके घर में नहीं नहलाया जाता इस तरीके से, तो मैं आपको ये सलाह दूंगी delivery के बाद आप ज़्यादा गर्म पानी से नहाएं, मतलब कि बहुत ज़्यादा नहीं लेकिन गर्म पानी से आप नहाएं, इससे भी आपको आराम मिलता है और आप जल्दी ठीक होती हैं। ठीक है, गर्मी का महीना है तो ऐसा नहीं कि आप ठंडे पानी से नहा रही हैं, बिल्कुल मत कीजिए ऐसा। 40 दिनों के बाद भले ही आप नॉर्मल पानी से नहाएं, लेकिन 40 दिनों तक आपको गर्म पानी से ही नहाना होगा। ठीक है, खुद को भी और बच्चे को हल्के गुनगुने पानी से। और कोशिश करें कि डेली नहाएं। अगर आप रोज़ाना नहाती हैं तो इससे आपका मन काफ़ी ज़्यादा फ्रेश रहता है। हमारे यहाँ पे तो डेली सर भी धोया जाता है, पता नहीं क्यों, लेकिन डेली सर धोया जाता है, डेली तेल डाला जाता है बहुत सारा सर में ताकि सर मजबूत बने। तो आपके यहाँ पता नहीं क्या नियम है, लेकिन अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही सलाह दूंगी डेली नहाओ, बाल धो के नहाओ और बहुत सारा तेल लगा लो। हमारे यहाँ पे लगभग नामकरण से पहले तक तो बिल्कुल भी कंघी नहीं की जाती है। अब नामकरण 21 दिन का निकल रहा है या फिर 11 दिन का, उससे कोई फ़र्क नहीं है, लेकिन नामकरण से पहले तक बालों में कंघी भी नहीं की जाती है, केवल तेल लगाया जाता है वही भर भर के, ताकि सिर मजबूत हो। और ऐसा किया जाता है कि सर को और कान को बांध दिया जाता है, किसी सूती कपड़े से कान और सिर को ढक के रखने के लिए कहा जाता है, क्योंकि कहा जाता है कि इससे आगे बीमारी हो सकती है, आगे परेशानी होती है और कान के माध्यम से हवा अंदर जा सकती है, इसलिए महिलाओं को कान को और सिर को ढक के रखना चाहिए। तो हमारे यहाँ पे तो ये नियम है, बाकी आपके यहाँ क्या है पता नहीं, जो भी आप अपने घर के हिसाब से चल सकते हैं। बाकी आप चाहें तो सिर और कान को ढक सकते हैं, आपको अच्छा ही लगेगा, क्योंकि इस समय सर में भारीपन भी काफ़ी ज़्यादा हो जाती है, सर दर्द की समस्या हो जाती है, तो बांध के रखेंगे तो आपको वैसे भी अच्छा लगेगा, है ना। और कोशिश करें 40 दिनों तक बालों में अगर आप कंघी कर रही हैं तो बहुत ही हल्के हाथों से करें, आराम आराम से करें, तेज़ से ना करें, क्योंकि बाल इस समय कमज़ोर होता है, सिर कमज़ोर होता है, दर्द हो जाएगा और आपके बाल भी बहुत टूटेंगे। इसके अलावा आपको लगभग 40 दिनों तक गर्म पानी ही पीना है और हो सके तो उससे ज़्यादा भी आप पी लीजिए। जितना ज़्यादा आप गर्म पानी पियेंगे उतना आपके लिए फ़ायदा होगा, क्योंकि गर्म पानी पीने से आपके अंदर की मांसपेशियों की सिकाई हो जाती है, आपकी मांसपेशियाँ अंदर से स्ट्रांग बनती हैं और आपका मोटापा भी कम होता है। और हाँ देखिए, आपको जो पानी पीना है ना वो थोड़ा थोड़ा करके पीना है, यानी कि सिप सिप करके पीना है, एकदम से गटक नहीं जाना, थोड़ा थोड़ा पीते रहिए तो ये ज़्यादा फायदेमंद रहेगा। इसके अलावा कुछ लोग क्या करते हैं कि जो पानी पीते हैं ना वो सादा पानी नहीं पीते हैं, अजवाइन का पानी पीते हैं, कुछ लोग जीरे का पानी पीते हैं, कुछ लोग मोटी इलायची का पानी पीते हैं। तो सबके घर में अलग अलग नियम हो सकता है, लेकिन ज़्यादातर लोग नॉर्मल पानी पीते हैं। उसके अलावा कुछ लोग अजवाइन का पानी पीते हैं, क्योंकि इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलता है, आपका शरीर बहुत जल्दी रिकवर करता है। इसके अलावा अजवाइन का पानी पीने से आपका जो ब्रेस्ट मिल्क है ना उसका सप्लाई भी बढ़ता है, तो आप अजवाइन का पानी भी पी सकते हैं, बहुत फ़ायदा मिलेगा। इसके अलावा देखो, ऐसा नहीं होना चाहिए कि डिलीवरी के बाद आप अपने डॉक्टर को बिल्कुल भूल जाओ, ऐसा नहीं करना। डिलीवरी के बाद आपको टाका आया है तो कुछ दिन के बाद डॉक्टर को टाका दिखाने भी जाइए कि कोई दिक्कत तो नहीं है। इसके अलावा डिलीवरी के बाद नॉर्मली आपको डॉक्टर आयरन सप्लीमेंट, बहुत सा महिला को मल्टीविटामिन के सप्लीमेंट देती हैं, दवाइयाँ देती हैं, और भी कोई परेशानी होती है उसका भी मेडिसिन दिया जाता है। तो अपने डॉक्टर से पूछ के जो भी आपको दिक्कत हो रही है या फिर उनसे पूछ के आप कोई ना कोई सप्लीमेंट ज़रूर ले लीजिए, ताकि आपका बॉडी सही हो सके, क्योंकि बहुत सी चीज़ों की कमी हो जाती है, तो सप्लीमेंट के माध्यम से आप उस कमी को, उस पोषक तत्व को पूरा कर सकती हैं। और देखिए, कुछ लोग क्या करते हैं, डिलीवरी के बाद कुछ काम तो होता नहीं है तो आराम से टीवी देखती हैं या फिर मोबाइल का इस्तेमाल करती हैं, लेकिन ऐसा कहा जाता है डिलीवरी के बाद महिलाओं की आंखें काफ़ी कमज़ोर हो जाती हैं, तो ऐसे में उनको ज़्यादा टीवी या फिर मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। तो मैं आपको भी यही सलाह दूँगी, अगर आप भी टीवी या फिर मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल करती हैं तो बिल्कुल ना करें, या फिर करना चाहते हैं तो बहुत कम करें। जब ज़रूरत हो जब भी आप मोबाइल फ़ोन को उठाएं और उसका इस्तेमाल करें, क्योंकि डिलीवरी के बाद अगर आप हमेशा मोबाइल के चक्कर में रहती हैं, मोबाइल का इस्तेमाल ज़्यादा करेंगी तो आपको सिर में दर्द की समस्या भी होगी और आपकी आंखें भी कमज़ोर होंगी। अगर आपकी आंखों पर चश्मा नहीं है तो खामा का चश्मा भी लग जाएगा।
तो इसीलिए आप कोशिश करें कि मोबाइल और टीवी से दूरी बना के रखें कम से कम 40 दिनों तक। और हाँ देखिए, कुछ महिलाएं क्या करती हैं कि delivery के बाद बहुत ज़्यादा बातें करती हैं, लेकिन आपको ऐसा नहीं करना। delivery के बाद जितना कम हो सके उतना कम आप बातें करें, क्योंकि बात करना इस समय ठीक नहीं माना जाता, हमारे यहाँ तो बिल्कुल नहीं माना जाता। तो मैं आपको यही सलाह दूंगी, delivery के बाद लगभग 40 दिनों तक कम से कम नामकरण तक तो ज़्यादा बात ना करें, क्योंकि ऐसे में आपके शरीर पर जोर पड़ता है, अंदर हवा जा सकती है और आपको दिक्कत होगी। इसलिए अगर आपको ज़रूरत है तो ही बात करें, नहीं है तो बात मत कीजिए। कई बार ऐसा होता है ना कि delivery के बाद आराम से हम फ़ोन मिलाते रहते हैं, अपने घर में बात कर रहे हैं या किसी से और से बात कर रहे हैं, बहुत से लोग हमारे घर पे आ जाते हैं फैमिली के, तो उनसे बैठ के बात कर रहे हैं, तो बात मत कीजिए, ज़्यादा बात मत कीजिए, ये आपके लिए ज़्यादा बेहतर होगा। इसके अलावा देखिए, delivery के बाद महिलाओं को कब्ज़ की समस्या हो जाती है, तो कब्ज़ की समस्या से बचने के लिए आप पपीता खा सकती हैं, आप हरी सब्जियाँ खाइए, घिया खाइए, लौकी खाइए, और आप क्या कर सकते हैं कि सेब खा सकते हैं। आपको ऐसा खाना होगा जिसमें कि फाइबर ज़्यादा हो। इसके अलावा आप दलिया खाइए, दलिया खाने से आपको फ़ायदा भी मिलेगा, पेट अच्छा रहेगा, और दलिया खाने से आपका ब्रेस्ट मिल्क सप्लाई भी बढ़ता है। तो ब्रेस्ट मिल्क बढ़ाने के लिए, दूध की मात्रा बढ़ाने के लिए भी आप दलिया खा सकती हैं। और इसी तरीके से आप ओट्स भी खा सकती हैं। ओट्स आपको जैसा अच्छा लगे आप वैसे खाइए, मिल्क ओट्स खा लीजिए, या फिर आपको नमकीन ओट्स पसंद है तो आप वो भी बनवा के खा सकती हैं। ज़्यादा मसाले का इस्तेमाल करना नहीं है, ज़्यादा तेल का इस्तेमाल करना नहीं है, ज़्यादा मिर्च का इस्तेमाल करना नहीं है। हल्का फुल्का आप हल्दी डलवा सकती हैं, नमक डलवा के ऐसा ही आप दलिया बनवाइए, ऐसा ही आप खिचड़ी बनवाइए, ऐसा ही आप ओट्स बनवाओ, ऐसा ही आप दाल बनवाइए। देखिए, delivery के बाद ऐसा माना जाता है कि महिलाओं को ज़्यादा मसूर की दाल खानी चाहिए, गर्म होती है तो आप जल्दी ठीक भी होते हो, शरीर को फ़ायदा मिलता है और दूध भी बढ़ता है। तो delivery के बाद आप मसूर की दाल ज़्यादा खाइए और वो भी बिल्कुल पतली। इसके अलावा ना आपको delivery के बाद ड्राई फ्रूट के लड्डू ज़रूर खाने चाहिए, जिसको कि हम पंजरी बोलते हैं, कुछ लोग केवका बोलते हैं। तो उसमें बहुत सारे ड्राई फ्रूट्स होते हैं, आटा होता है, बहुत सारी चीज़ें मिलाई जाती हैं। मुझे इतना नहीं मालूम क्या क्या मिलाई जाती है, लेकिन बहुत ज़्यादा मेहनत करके, बहुत टाइम लगा के, बहुत पैसे खर्च करके वो लड्डू बनाई जाती है और वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है और वो फ़ायदेमंद भी काफ़ी ज़्यादा होती है और वो ख़ास तौर से delivery के बाद महिलाओं के लिए बनाई जाती है। तो अगर आपके घर में कोई बनाने वाला है तो बहुत ही अच्छी बात है, उसको ज़रूर बनवा लीजिएगा। नहीं है तो पहले ही बना के रख लो और delivery के बाद आप उसको दूध के साथ खाइएगा तो आपको बहुत फ़ायदे मिलेंगे, आप बहुत जल्दी रिकवर कर जाएंगी, क्योंकि ड्राई फ्रूट में बहुत सारे फ़ायदे होते हैं, सारे ही पोषक तत्व मिल जाते हैं, तो आप बहुत जल्दी ठीक हो जाएंगी, स्ट्रांग बनेंगी और आपके बच्चे के लिए भी वो अच्छा रहेगा, क्योंकि जो आप बच्चे को दूध के माध्यम से पिलाएंगे बच्चे को वही मिलेगा। तो आप अच्छा खाओगे तभी आपके बच्चे को अच्छी चीज़ें मिलेंगी, आपके बच्चे को पोषक तत्व मिलेगा। तो ड्राई फ्रूट के लड्डू ज़रूर बनवा के खा लीजिए। इसके अलावा आप ड्राई फ्रूट वगैरह भी खा सकते हैं, दूध के साथ ले लो, वैसे ही ले लो, जैसा आपको अच्छा लगे। आप हल्का फुल्का ड्राई फ्रूट भी खाइए। हाँ, delivery के बाद ना बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि चाय पीना ज़्यादा पसंद करते हैं, तो चाय से आपके पेट में गैस बनेगी और चाय से कोई फ़ायदा भी नहीं मिलेगा। इसलिए delivery के बाद कोशिश करें कि दूध पीजिए। दूध आपको कैसा पीना है कि फुल क्रीम नहीं पीना, टोन्ड मिल्क जो आता है ना, मलाई निकला हुआ, वो दूध पीना है, तो उससे आपका फैट भी नहीं बढ़ेगा, दूध के फ़ायदे भी मिलेंगे।
तो दूध ज़रूर पीजिए। इसके अलावा आपको अनाज खाना है, ताज़े फल खाने हैं, ताज़े सब्जियां खानी हैं और आपको फ्रेश खाना खाना है। रोटी खा रहे हैं तो कोशिश करें कि आप एक रोटी खाइए, वो भी पतली सी, उससे ज़्यादा रोटी आपको नहीं खाना है, क्योंकि ज़्यादा रोटी खाने से पेट ज़्यादा बाहर आ जाता है। वैसे तो सबके घर में अलग अलग नियम होता है, लेकिन नॉर्मली क्या होता है कि दलिया वगैरह, खिचड़ी वगैरह ऐसी चीज़ें खिलाई जाती हैं, पतली पतली चीज़ें खिलाई जाती हैं ताकि महिलाएं जल्दी ठीक भी हो जाएं और उनका बॉडी और ज़्यादा ना फैले, मोटापा और ना बढ़े। तो इस बारे में आप पहले से पता रखें कि आपको क्या क्या खाना है और उसी चीज़ को ही खाइए। इसके अलावा डिलीवरी के बाद आपको कुछ चीज़ें 40 दिनों तक बिल्कुल नहीं खानी है, जैसे कि चावल, दही, ठंडी चीज़ें, खट्टी चीज़ें, cold drink, ice cream, chowmein, जो भी बाहर का तला भुना मसाले वाली चीज़ें होती हैं सबको अवॉइड करना है। हल्का फुल्का खाना ही खाना है। तो इससे आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा, आप बहुत जल्दी ठीक हो जाएंगी और आप स्वस्थ रहेंगे, आपका बच्चा भी स्वस्थ रहेगा। और हाँ देखिए, डिलीवरी के बाद नॉर्मली बहुत सा महिलाओं को ना अवसाद की प्रॉब्लम हो जाती है, टेंशन की प्रॉब्लम हो जाती है। तो आपको ध्यान रखना है कि डिलीवरी के बाद चाहे कितनी परेशानी हो, आपको टेंशन बिल्कुल भी नहीं लेना। कुछ दिन की बात है, उसके बाद सब ठीक हो जाएगा। बच्चा छोटा है तो परेशान ज़्यादा करता है, बहुत सारी बातें दिमाग में आती हैं, तो महिलाएं खाना पीना चाहती नहीं है, टेंशन में रहती है हमेशा। तो आपको वो नहीं करना। जितना ज़्यादा आप टेंशन में रहेंगी आप उतना ही लेट ठीक होगी और आपका बॉडी उतना ही ज़्यादा ख़राब होता जाएगा। बॉडी को ठीक करना है, ना कि ख़राब करना है। इसलिए टेंशन बिल्कुल मत लीजिए, अच्छे से खाने पीने पर ध्यान दीजिए, अपने बच्चे के साथ टाइम बिताइए और खुश रहिए, तो आप बहुत जल्दी ठीक हो जाएंगी। और वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा। बाकी मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you so much, नमस्ते।